Redmi Note 11 Pro Plus AKA Xiaomi 11i HyperCharge India में लॉन्च होने वाला है। Realme GT Fold आने वाला है और भी बहुत ज़बरदस्त ज़बरदस्त tech news आज के इस tts के एपिसोड में। Hey what's up guys, my name is Zaheer and this is episode number 225 of TTS Tech News. So let's begin. Guys TTS का मतलब ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे। मैं बहुत ही छोटे मैनर में आप लोग को tech news देता हूं, तो अगर आपको पसंद आती है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो। With that let's start our tech news with the other category. तो Other कैटेगरी में सबसे पहली न्यूज थोड़ी सी मतलब विचित्र सी लगी मुझे। क्यों ऐसा? एप्पल ने पूरा सीधा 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 जा रहा था एकदम रफ्तार में, अचानक से यू टर्न मार दिया यार, जो right to repair movement है उसको लेके। मतलब अभी तक के जो आप लोग सुन ही रहे होगे कि एप्पल ना ट्राई करता है अपने फोन्स को, अपने लैपटॉप्स को जितना मुश्किल हो सके रिपेयर करना उतना मुश्किल बनाना। एंड एप्पल ने कल अनाउंस किया सेल्फ रिपेयर प्रोग्राम भाई साहब। That is very weird because भाई अब आप ना एप्पल आपको रिपेयर करने के लिए पूरा इंस्ट्रक्शन मैनुअल वगैरह प्रोवाइड करेगा, हर एक पार्ट के बारे में कैसे आपको रिपेयर करना है वो सारा मैनुअल प्लस पार्ट्स वगैरह भी सेल करेगा। That is weird bro, like literally that is very weird. पता नहीं क्यों किया एप्पल ने। एक्चुअली यूएस में right to repair मूवमेंट चल रही है बहुत ज्यादा तगड़े तरीके से। लुइस रॉसमैन करके एक बंदा है, वो मोबाइल लैपटॉप्स वगैरह रिपेयर करता था, वो भड़क गया, मतलब आया एप्पल वाला नहीं करने देता, तो सीधा उधर फेडरल वेडरल तक चले गया, मतलब बेसिकली गवर्नमेंट तक चले गया। तो अभी वहां पर लॉ बनने वाला है इस चीज को। डायरेक्ट एप्पल वाला ने बोला कि भाई लॉ बनने से पहले हम ये वाला फीचर पहले ही दे देते हैं आप लोग को। तो अभी तक ऐसा बोला है एप्पल वाले ने कि आईफोन 12 एंड 13 के अंदर आपको सेल्फ रिपेयर का प्रोग्राम देखने को मिलेगा, जहां पर आपको आईफोन 12 एंड 13 के लिए बैटरी, कैमराज एंड उसका जो स्क्रीन है इसका रिप्लेसमेंट आपको देखने को मिलेगा, जो स्क्रीन के पार्ट्स है। एंड ऑफकोर्स आपको गाइड भी करेंगे, गाइड करेंगे in the sense user manual देंगे किस तरह से खोलना है, बनाना है, वो सारी चीजें। तो अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप लोग खोल के खुद के फोन को रिपेयर कर सकते हो। तो काफी अच्छी चीज है, बट बहुत ही तगड़ा वाला यू टर्न था। Let's see क्या होता है भाई इस चीज को लेकर। बाकी बात करूं, अगर आप प्लेयर हो बीजीएमआई के एंड आपके पास ऐसा फोन है जिसमें ज्यादा पावर नहीं है, प्रोसेसर का थोड़ा सा कमजोर है, तो भाई आप लोग के लिए बहुत ज्यादा बातें चल रही थी कि भाई BGMI Lite निकालो। एंड BGMI Lite को टीज करना स्टार्ट कर दिया है क्राफ्टन वालों ने। बोले भाई कुछ दिन में आप लोग को BGMI Lite देखने को मिलेगा, तो स्टे ट्यून रहो भाई, BGMI Lite बहुत जल्द आने वाला है। बाकी chip shortage, भाई ये जो वर्ड है ये दुनिया को तबाह करके रखा है, मतलब लिटरली तबाह करके रखा है। और ये चीज का इंपैक्ट हमको नेक्स्ट ईयर भी देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट ईयर ऐसा सुनने में आ रहा है कि भाई chip shortage की वजह से आपको फोन जो है उनका कीमत और बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है। तो जितने भी फोन नेक्स्ट ईयर लॉन्च होने वाले हैं उनकी कीमतों में लगभग लगभग 20% के आसपास का इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, विच इज वेरी क्रेजी भाई। तो स्टे ट्यून रहो, मतलब अपनी कमर को कस लो भाई, सीधी सी बात। बात करूं Amazon की, तो Amazon की तरफ से एक न्यूज ये आ रही है कि समझो अगर आप यूके में रहते हो और आपके पास वीजा का कार्ड है तो आपका क्रेडिट कार्ड एक्सेप्ट ही नहीं होगा। क्रेडिट या डेबिट कार्ड जो भी आपका कार्ड है वो एक्सेप्ट ही नहीं होगा अगर आपके पास वीजा का प्रोवाइडेड कार्ड है तो। मतलब बोल रहे हैं कि यूके में भाई प्रोसेसिंग फीस जो वीजा वाले हैं बहुत ज्यादा लेते हैं, इसके लिए हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो अगर आपके पास दूसरा कार्ड है तो आप ट्राई कर सकते हो एंड लेट्स सी भाई इसका कुछ तो कुछ सोल्यूशन निकालेंगे because processing fees ज़्यादा है, इसकी वजह से कार्ड ना एक्सेप्ट करना तो इससे वीजा का बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है तो वीजा वाले शायद से प्रोसेसिंग फ़ीस कम करें, क्योंकि Amazon is giant literally भाई तो देखते क्या है। बाकी ये थी सारी अदर कैटेगरी की न्यूज़ अब हम लोग बढ़े स्मार्टफ़ोन की तरफ़ तो भाई यहाँ पर भी बहुत तगड़ी तगड़ी न्यूज़ है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं फोल्ड से। जी हाँ रियलमी वाले की तरफ़ से टीजर आने चालू हो गए कि रियलमी वाला under display camera phone as well as एक फोल्ड फ़ोन बनाने वाला है। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ एक्चुअली एंड जो अंडर डिस्प्ले कैमरा फ़ोन है, ये तो भाई चलो ठीक है, जब भी आवे कुछ नहीं। लेकिन जो फोल्ड फ़ोन है भाई, इसके बारे में टीजर आना चालू हो गया, ये पूरा डिज़ाइन वगैरह, जो ड्रॉइंग टाइप है, ये लीक हुआ है। एंड इसके ऊपर से जैसे आप लोग देख रहे हो, इसका जो नाम होने वाला है Realme GT two fold so let's see भाई लॉन्च करने तो फिर देखा जाएगा। फोल्ड फोन्स बजट में चाहिए भाई, थोड़ा सा वेट करो, देखते हैं। बाकी उसके बाद सैमसंग की बात करूँ तो वन you आई 4.0 जो है उसका टाइमलाइन आ गया है। मोस्ट प्रोबेबली दिसंबर के अंदर हमको जो एस ट्वेंटी वन सीरीज़ है उसके अंदर एंड जो फोल्ड एंड फ्लिप सीरीज़ है उसके अंदर देखने को मिल जाएगा वन you आई फोर जो एंड्रॉइड ट्वेल्व पे बेस होगा। लेट्स सी भाई, बाकी सारे जो फोन है उसमें बहुत टाइम लगने वाला है। अभी तक मैंने एंड्रॉइड ट्वेल्व एक्सपीरियंस नहीं किया है and I want to experience it specially Pixel का। मुझे पिक्सल मंगाना है, थोड़ा सा वेट करो, देखो शायद से मैं मंगाऊं। एंड पिक्सल का वीडियो भी आपको देखने को मिल सकता है। बाकी भाई बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ़ से ये खबर आ रही है कि हो सकता है कुछ टाइम में हंड्रेड वॉट प्लस जो चार्जर वाले फोन है, वो नॉर्मली आपको देखने को मिल जाए। अभी तो सिक्सटी फाइव वॉट एकदम नॉर्मल हो गया है। वैसा सिमिलरली हंड्रेड वॉट या hundred and twenty five watts normally देखने को मिल जाएगा ये ईयर मतलब जो नेक्स्ट ईयर आने वाला है उसमें। बाकी एक फ़ोन रियलमी की तरफ़ से शायद आ सकता है, जिसका नाम है real music I mean iPod वगैरह बना रहे क्या? मतलब आईपॉड का काइंड ऑफ़ नया वर्जन या फिर ऐसा पॉकेट फ्रेंडली उसके अंदर एम्प वगैरह है, पता नहीं भाई लेट्स सी जब लॉन्च करेगा तो देखा जाएगा। उसके बाद अगर बात करूँ तो वन प्लस की तरफ़ से न्यूज़ आ रही है वन प्लस टेन सीरीज़ जो है, उसका टाइमलाइन बाहर आ रहा है। भाई OnePlus ten series China में मोस्ट प्रोबेबली जनवरी से फरवरी के बीच में लॉन्च हो सकता है। एंड ग्लोबल मार्केट में मार्च से अप्रैल के बीच में लॉन्च हो सकता है। तो देखते हैं भाई क्या है। लेट्स सी थोड़ा सा वेट करो। बाकी उसके बाद सैमसंग की तरफ़ से ये न्यूज़ आ रही है कि भाई सैमसंग के जो अपकमिंग फोन होने वाले हैं specially flip and fold fold तो ये साल आया था, उसके अंदर भी अंडर डिस्प्ले कैमरा था बट जो नेक्स्ट ईयर फ्लिप आएगा, उसके अंदर भी अंडर डिस्प्ले कैमरा देखने को मिलने वाला है। आई I mean mean, जो फ्लिप का कैमरा भी था वो बहुत ही ज़्यादा बकवास था टू बी ऑनेस्ट तो अब अगर उस पर इटरेट करके उन लोग कुछ नया बनाते हैं कुछ इंप्रूव करके लेके आते हैं तो देखने वाली बात होगी। थोड़ा सा वेट करो देखते हैं क्या है। बाकी रेडमी की तरफ़ से ये न्यूज़ आ रही है कि रेडमी एक फ़ोन बनाने वाला है जिसके अंदर हमको टू के ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी which is crazy I mean two K OLED display not bad यार। लेट्स सी उसके बाद अगर बात करूँ तो ओप्पो का रीनो सेवन जो है इसकी इमेजेस वगैरह लीक हो रही हैं। आई I mean mean, देखो देखने में तो बहुत अलग टाइप का बनाया डिज़ाइन वगैरह थोड़ा अच्छा है मतलब अच्छा दिख रहा है टू बी ऑनेस्ट न्यू दिख रहा है। सो थोड़ा सा वेट करते हैं देखते हैं इंडिया में लॉन्च होने दो फिर बात करते हैं। बाकी मोटोरोला के बहुत सारे फोन लॉन्च होने वाले हैं। मैं ज़्यादा मोटोरोला को कवर नहीं करता हूँ क्योंकि भाई कुछ जब इंडिया में सब्सटेंशियली लॉन्च हो तो कवर किया जाए। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो शाओमी का जो 11i है हाइपर चार्ज वाला वो बेसिकली जो रेडमी नोट 11 क्या था? Redmi Note 11 Pro Plus बन के चाइना में लॉन्च हुआ था वो फ़ोन इंडिया में लॉन्च होगा भाई कुछ ही टाइम में। और मोस्ट प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि भाई ये साल के एंड एंड तक के ही लॉन्च हो जाए। मतलब हमको 2022 का मुँह नहीं देखना पड़ेगा ये फ़ोन को देखने के लिए। तो ये थी सारी Smartphones की न्यूज़ अब हम लोग Gadgets में बढ़े तो भाई यहाँ पर भी तगड़ी तगड़ी न्यूज़ है। भाई सबसे पहली न्यूज़ तो भाई सैमसंग के एक टैबलेट की है। Samsung Galaxy Tab S eight Ultra अब टैब में भी अल्ट्रा आएगा भाई, आपको मैं बताता हूँ। भाई ये जो टैब होगा, इसके अंदर हमको 120 ट्वेंटी एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। That is crazy first of all क्योंकि टैब है। दूसरी चीज़, इसका जो डिस्प्ले साइज़ है, वो 14.6 इंचेस होने वाला है। कितना? 14.6 इंचेस भाई उतने बड़े लैपटॉप्स भी नहीं आते। मतलब इधर पे मेरे मोस्टली 99% लोग जो लैपटॉप यूज़ करते हैं, उसमें अराउंड 13 इंच का डिस्प्ले होता है, जो छोटी साइज़ का लैपटॉप होता है। तो लैपटॉप से भी बड़ा डिस्प्ले भाई दैट इज़ क्रेजी तीसरी चीज़, उसके अंदर जो बैटरी होगी वो बारह हज़ार एमएच की होगी। भाई साहब मतलब क्या ही है। और प्रोसेसर भाई स्नैपड्रैगन का नया वाला जो 898 A K A Snapdragon 8 जेन 1 आने वाला है ना, वो वाला प्रोसेसर इसके अंदर देखने को मिलेगा। क्रेजी चीज़ है भाई, थोड़ा सा वेट करो लॉन्च होने तो फिर देखा जाएगा। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो नथिंग वाला अपना नया ईयरफोन निकालने वाला है नथिंग ईयर वन एक ब्लैक कलर के अंदर। आई I mean mean, वो जो व्हाइट कलर का आया था नथिंग ईयर वन उसका सेकंड वर्जन सेकंड वर्जन नहीं बोल सकते वही सेम रहेगा लेकिन खाली कलर अलग रहेगा। तो भाई हाइप मर रही है तो हाइप ज़िंदा करने के लिए कलर चेंज किए हैं। Not a bad idea actually so yeah ये थी सारी Gadgets की न्यूज़ अब हम पीसी वर्ल्ड में बढ़े तो भाई यहाँ पर ज़्यादा न्यूज़ तो नहीं है लेकिन जो है वो बहुत तगड़ी है। सबसे पहले क्वालकॉम वाला बोल रहा है कि भाई हम एप्पल सिलिकॉन जो आया है M1 and M1 Pro उसको टक्कर देने के लिए क्वालकॉम का प्रोसेसर निकालेंगे जो विंडोज़ 11 पे चलेगा भाई। मतलब विंडोज़ 11 आर्म के लिए आएगा फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल फिर उसके ऊपर मतलब जो प्रोसेसर होगा वो क्वालकॉम वाला बनाने वाला है जो एप्पल सिलिकॉन को टक्कर देगा। ओके भाई I am listening let's see क्या करता है क्वालकॉम क्वालकॉम है दमदार। क्या उखाड़ता है वो देखने वाली बात होगी यहाँ पर। बाकी इंटेल के कुछ बजट चिप्स के अंदर भाई सेलेरॉन और पेंटियम वगैरह के अंदर बहुत बड़ा सिक्योरिटी फ्लॉ देखने को मिला है। तो भाई अपना पीसी जो है, अगर आप बजट वाले लैपटॉप्स वगैरह यूज़ करो तो अपडेट कर दो। वैसे ऐसा फ्लॉ है कि भाई उसको फ़िज़िकल एक्सेस ही चाहिए तो मतलब ठीक है लेकिन अपडेट कर दो तो ज़्यादा बेटर है। बाकी इंडिया में माइक्रोसॉफ्ट का सरफेस गो थ्री लॉन्च हो गया है। मतलब प्राइसिंग जो है वो फिफ्टी एट थाउज़ेंड रुपीज़ के आसपास है। ओके ओके लैपटॉप है भाई, अगर आपको देखना तो आप एक बार चेकआउट कर लेना। सो बाकी इतनी ही न्यूज़ थी आज के इस TTS के एपिसोड में। सो या इतना ही बोलना था। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। Thank you so much for watching this guys bye.